कोई एक्सपेक्टेशन लिए बिना ये मूवी देखना, शायद यही एक कारण था कि ये मूवी मुझे थोड़ी बहुत पसंद आई। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ class 83 movie के बारे में, जिसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया है। इसे डायरेक्ट किया अतुल साबरवाल ने। ये मूवी जो है एक book the class of 83 the punishers of Mumbai police, उसके ऊपर आधारित है। इस बुक को लिखा है सैयद यूनुस हुसैन जैदी ने। कहानी की बात करते हैं। विजय सिंह, जिसे प्ले किया है Bobby Deol ने। शुरुआत में दिखाया गया है कि विजय सिंह को एक पनिशमेंट के तौर पर उनका ट्रांसफर नासिक की एक पुलिस एकेडमी में डीन बनाकर वहां किया गया है, ऐसा कुछ दिखाया गया है शुरुआत में ही। विजय सिंह यहां पहुंचकर 5 लड़कों को एक स्पेशल ट्रेनिंग देता है। साथ ही साथ विजय सिंह कौन है, उनका ट्रांसफर क्यों हुआ, उनकी जो कहानी है वो मूवी के बीच बीच में हमें दिखाई जाती है। सबसे नेगेटिव बात मुझे इस मूवी की ये लगी कि जो ट्रेनिंग इसके अंदर दिखाई गई वो कब शुरू हुई, कब खत्म हुई, इन सब चीजों का पता ही नहीं चलता। मतलब कि मूवी बहुत ज्यादा फास्ट है, किसी भी कैरेक्टर को समझने का इसमें कोई भी टाइम नहीं दिया गया, उनकी कहानी क्या है, ये सब चीजें इसमें मिस हमें लगती हैं। विजय सिंह एक गैंगस्टर उमर कालसेकर के बारे में इन 5 वर्दे, शुक्ला, खान, जादव, सेठी, इन पांचों को इस कालसेकर के बारे में बताता है। और जब ये पांचों अपनी ट्रेनिंग पूरी कर लेते हैं और तब ये बाहर जाते हैं, तो बाहर जाकर ये कालसेकर के लोगों को मारना शुरू कर देते हैं। मूवी का जो टाइम दिखाया गया है वो 1980s का टाइम दिखाया गया और मैं ये कहूंगा कि बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया गया है। मतलब कि कलर इंग्रेडिएंट से लेकर मेकअप, कॉस्ट्यूम, इन सब पे बहुत अच्छे से ध्यान दिया गया है। Bobby Deol को बहुत ज्यादा टाइम नहीं दिया गया है, वो बहुत कम टाइम के लिए स्क्रीन पे आते हैं, लेकिन ये नहीं कि उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस खराब दी है, इन्होंने बहुत ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दी है, अपने किरदार को बहुत ईमानदारी से निभाया है। एक पुलिस ऑफिसर जो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड है, बहुत ज्यादा उसे टेंशन है, उसके चेहरे के हाव भाव, इस सब को बहुत अच्छे से Bobby Deol ने बहुत अच्छे से निभाया है। बाकी अन्य कलाकारों की बात करें तो सबने अपना किरदार बहुत ईमानदारी से प्ले किया है। बट इस मूवी में कोई आपको यूनिक स्टोरी या कोई अलग स्टोरी देखने को नहीं मिलती। पुलिस के करप्शन पर भी थोड़ी बहुत ये मूवी हमें बताती है, लेकिन खुलकर कुछ कह नहीं पाती। मूवी बहुत ज्यादा शॉर्ट है, इसके मेकर्स ने बहुत कुछ डालने की कोशिश की थी, लेकिन मुझे लगता है कि उनके पास टाइम का अभाव होने के कारण उन्होंने बहुत ज्यादा चीजें जो है वो मिस कर दी, उन्हें स्किप कर दिया, जिससे हमें मूवी अधूरी लगती है। बट ये नहीं है कि ये मूवी आपको अच्छी नहीं लगेगी। हाँ, एंटरटेनमेंट के तौर पे देखें तो ये आपको थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करा देती है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 6 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने मूवी देख रखी तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर किसी ने नहीं देखी तो मैं यही कहूंगा कि हाँ, एक बार तो इस मूवी को जरूर देखा जा सकता है। और भारत में जिस प्रकार की जो मूवीज और सीरीज बनती हैं उससे पहले प्लीज एक बार डिस्क्लेमर पढ़ लेना, क्योंकि जब ये मूवी शुरू की थी मैंने जब देखने बैठा था तो मैंने बड़े प्यार से इसका डिस्क्लेमर पढ़ा था, क्योंकि आजकल भारत में एंटरटेनमेंट के तौर पर प्रोपोगंडा जो है वो परोसा जाता है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।